अच्छा, तो पहली वीडियो में जो हमें सेटअप नज़र आ रहा है ये एक, अ, सेटअप है इंटरनल कंबस्टन इंजन यानी रेसिप्रोकेटिंग इंजन का, ठीक है। इंटरनल कंबस्टन इंजन आपकी मोटरसाइकिल में जो इंजन होता है वो भी इंटरनल कंबस्टन है, ठीक है, और रेसिप्रोकेटिंग है। हमारी कंक्रीट ब्रेकर में जो इंजन यूज़ होता है, इंजन यानी एक सेटअप यूज़ होता है, वो भी रेसिप्रोकेटिंग ही होता है, यानी एक पिस्टन होता है, एक सिलेंडर होता है, सिलेंडर और पिस्टन के अंदर मूव करता है, ठीक है, और आप जो है ना वो धमाके के थ्रू इसको वो लेते हैं। आप जिस तरह इस वीडियो में देख रहे हैं, ये स्लोमो में दिखा रहे हैं कि एक्चुअल में एक कंबस्टन इंजन के अंदर क्या हो रहा होता है। तो इस सिंपल सिलेंडर है, इसने एक, अ, ख़ास किस्म का फ्यूल, मैं आपको ये दिखा दूँ, ये अभी कंप्रेस कर रहे हैं, देखें ये कंप्रेस किया इसने फ्यूल को, ठीक है। अब फ्यूल जब कंप्रेस हुआ वहाँ पर एक इग्निशन हुई, स्पार्क प्लग ने इग्निशन किया और धमाका हुआ। इतने छोटे से हिस्से में जब धमाका होगा तो सारा का सारा प्रेशर जो है वो नीचे की तरफ, अ, उसको ट्रांसमिट करेगा। तो पिस्टन ने, अ, कनेक्टिंग रॉड के थ्रू क्रैंक शाफ्ट जो नीचे मोटर की शाफ्ट अटैच है उसकी तरफ पर सारा प्रेशर ट्रांसफर किया। जब वो इतना बड़ा धमाका हुआ तो वो सारा प्रेशर नीचे की तरफ ट्रांसफर हुआ और इस तरीके से वो इंजन घूमा। That's why ये आपको इधर बड़े अच्छे तरीके से इन्होंने एक्सप्लेन किया हुआ है। अगली वीडियो में देखें आपके पास रेडियल ये इंजन है, इसको कहते हैं radial reciprocating internal combustion engine, पूरा बड़ा नाम है, आप लोग सिंपल याद रखेंगे रेडियल इंजन है यानी गोलाई में होता है, ठीक है। इसकी एप्लीकेशंस भी बहुत होती हैं। इसमें क्या होता है, वही रेसिप्रोकेटिंग इंजन है, पिस्टन है, ठीक है, अ, सेटअप आपके पास एक रेडियली सिलेंडर लगे हुए हैं, ठीक है, एक बीच में सेंट्रल शाफ्ट है जिसके ऊपर तमाम, अ, वो ट्रांसफ़र होता है। उसके बाद, अ, वो सिलेंडर के अंदर कंबस्टन हो रही है, ये सब टाइम के साथ साथ हो रहा है, ठीक है। और जब ये कंबस्टन पूरी हो जाती है तो फिर आपके पास ये क्रैंक शाफ्ट घूमने लग जाती है। और ये वाले इंजन जो है ना ये, अ, ज़्यादातर वहाँ होते हैं जहाँ पर स्पेस का हमें इशू होता है। मिसाल के तौर पे आपके पास जहाज़ है तो जहाज़ के अंदर हम इतनी ज़्यादा स्पेस जो है ना वो तो नहीं दे सकते, पैसेंजर्स को भी बिठाना होता है, तो हम यहाँ पर बेसिकली ये इंजन काफ़ी हद तक यूज़ करते हैं प्रोपेलर टेक्नोलॉजी में। और अगली जो वीडियो है हमारे पास वो ये है कि किस तरीके से हम कंक्रीट ब्रेकर का मैंने जिक्र किया था, कंक्रीट ब्रेकर आ गया। इसमें देखें ये अब कंक्रीट ब्रेकर में क्या हो रहा है कि जितना भी हमारे पास वो है, आ, आ, हमारे पास जो कंक्रीट के जो ब्लॉक्स है, एक कॉलम्स है, उसको ये लोग तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। अब कंक्रीट ब्रेकर चूंकि एक सिंगल वो भी होता है और ये मल्टीपल है, मतलब कोई रेडियली कितने बहुत लगे हुए हैं, तो कंक्रीट तोड़ने की जो बेसिक साइंस है ना वो यही होती है कि, अ, हर कंक्रीट यानी हर कोई भी चीज़ जो है ना वो एक प्लेनर, अ, रीजन्स में डिवाइड होती है। बिल्कुल इस तरह जैसा मेरी बिस्किट होता है ना खाने वाला, उसका पूरा पैक आप ले लें, ठीक है, वो एक एक बिस्किट है, तो हम यूँ देखते हैं तो वो बिल्कुल एक सिलेंडर की तरह नज़र आ रहा होता है, लेकिन एक्चुअल में वो मुख्तलिफ इंडिविजुअल बिस्किट्स के मिलाप से बना हुआ होता है। तो अब अगर एक सिंगल प्लेन में आप मारेंगे ना तो वो बिस्किट बाहर निकल आएगा। बिल्कुल इसी तरह जो है ना ये जो सॉलिड होता है ना, जो रिजिड बॉडी जो भी होती है, जो भी बॉडी हम आम घरों में देखते हैं, वो कंक्रीट होगी वो यूं करके एक मुख्तलिफ प्लेन्स की शक्ल में बनी होती है। तो ये जो सारे कंक्रीट ब्रेकर जो है ना, इनके आगे एक बहुत शार्प एज होता है, वो यूं करके एक इम्पैक्ट फोर्स देते हैं। इम्पैक्ट फोर्स आपको पता है हर चीज़ को तोड़ सकती है। इम्पैक्ट फोर्स जिस तरह वो ब्रूस ली का जो पंच होता है, वन इंच पंच, वो इतने छोटे अमाउंट ऑफ टाइम में, इतनी छोटी सी टाइम पे वो इम्पैक्ट देता है। इम्पैक्ट से जो है ना वो काफ़ी नुकसान होता है। तो ये एक उस प्लेन पे इम्पैक्ट दे रहे हैं और उसके नतीजे में क्या हो रहा है कि पूरा का पूरा कंक्रीट ब्लॉक जो है ना वो उखड़ के बाहर आ गया और बिल्कुल क्लियर उखड़ा है। मतलब आप ये देख सकते हैं कि टूटा नहीं है बिल्कुल। ये बड़ी इंटरेस्टिंग है, इसके लिए आपको कुछ बातें समझनी होंगी। देखिए, हम जिस तरह पुराने गांव में जब हम किसी चीज़ को साफ़ कर रहे होते थे, चावल को साफ़ कर रहे हैं या गेहूं को साफ़ कर रहे हैं या किसी और ग्रेन को साफ़ कर रहे होते हैं, तो उसको हम यूँ उछालते हैं उसे यूँ करके। तो उछालने से क्या होता है कि जो हल्के पार्टिकल्स हैं ना वो पहले ऊपर उछल जाते हैं और जो हैवी है ना वो बाद थोड़ी देर तक उसको, मतलब हल्के पार्टिकल हवा हवा में रहते हैं जल्दी तक, और जो मोटे पार्टिकल्स होते हैं वो नीचे की तरफ आ जाते हैं, यानी दाना और जो भी है ना, तो वो जो गंद होता है वो सारा बाहर की तरफ गिर जाता है। बिल्कुल इसी तरह ये वाला सीन यहाँ पर भी हो रहा है। वो हम मैन्युअली उछालते हैं, यहाँ पर ये एक ऐसी मशीन है जिसके थ्रू जो है ना वो यूं यूं करके तेज़ तेज़ ऑसिलेशन कर रहे हैं। उस ऑसिलेशन के नतीजे में क्या हो रहा है कि वो पूरी की पूरा जो सेटअप है वो वाइब्रेट कर रहा है। तो बेसिकली phenomena ये हो रहा है कि एक मोटर के साथ जो है ना वो सॉलिड शाफ्ट नहीं कनेक्ट, एक रबड़ बैंड की जो है ना मल्टीपल शाफ्ट कनेक्ट है, जिसके नतीजे में ये हो रहा है कि जब वो ऑसिलेट करती है एट हाई आरपीएम, यानी तेज़ स्पीड से जब घूमती है, तो उसके नतीजे में जो है ना वो जो टॉर्क तो ट्रांसमिट कर रही होती है, उसके साथ साथ वो एक ख़ास किस्म की सिंपल हार्मोनिक मोशन यानी अप एंड डाउन मोशन भी ट्रांसमिट कर रही होती है, और ये पूरा का पूरा सेटअप जो है ना आपका वाइब्रेट करने लग जाता है। ये हम देख सकते हैं, ये आटो के आटे की फैक्ट्रियों में और चावल साफ़ करने वाली फैक्ट्रियों में ये हम देखते हैं। अब ये आ गई नई वीडियो जी, इसके अंदर ये भाई बता रहे हैं कि किस तरीके से जो है ना हम बोतल को जो है ना वो खाली करते हैं। हम देखते हैं अम्मी अक्सर हमें बोलती है नीचे से पानी भर के ले आओ, तो हम वो पानी भर के लाते हैं, फिर कूलर में जाके उसे गिराते हैं। तो अब बॉटल के अंदर ये सीन होता है क्यों, क्योंकि बॉटल पूरी तौर पे पैक होती है, तो पैक होने के नतीजे में क्या होता है कि जब हम बोतल को खाली कर रहे होते हैं तो एयर बबल्स वाटर को, वाटर के अंदर ट्रैवल करते हुए एयर के जो गुब्बारे से होते हैं, बुलबुले से होते हैं, वो ऊपर की तरफ जाते हैं और उस वैक्यूम को फिल करते हैं। अब एक्चुअल phenomena ये हो रहा होता है कि चूँकि वो लो प्रेशर है वैक्यूम और ये हाई प्रेशर है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, तो इस वाटर के निकलने की जगह से बबल्स की सूरत में वो एयर जाती है ऊपर और उस वैक्यूम को फिल करती है। अब अगर हम वैक्यूम के लिए, एयर के लिए वैक्यूम तक का रास्ता आसान कर देंगे तो पानी जल्दी निकलेगा, साइंटिफिकली ये बात प्रूवन है, ठीक है। तो चूंकि हम जो सिंपल यूं उल्टा देते हैं बोतल को तो वो सही तरीके से नहीं निकल रहा होता, क्योंकि वो बार बार एयर जो है ना वो उसको ट्रैप करती है। तो अब क्या करेंगे हम, अगर इसको घुमा दें बिल्कुल इसी तरह जिस तरह इसने वीडियो में आगे आगे किया है। देखें अभी इसमें टाइम लगा है इनको कोई फिफ्टीन एंड हाफ सेकंड इनको लगे, ठीक है। लेकिन जब इसने स्वर्ल कर दिया उसको, यानी घुमा दिया, तो उसकी क्या होगा कि सेंटर में एक वर्टेक्स बन गई। उस वर्टेक्स के नतीजे में जो सारी एयर है वो उस वैक्यूम तक उस वर्टेक्स के थ्रू चली गई। तो अलग अलग जगह पे बुलबुले बनने से बेहतर है कि वो एक साथ चली गई। अब इन्होंने क्या किया, एक स्ट्रॉ लगा दी बाकायदा। स्ट्रॉ से ये और भी तेज़ी से निकल गई, क्योंकि अब वो स्ट्रॉ के थ्रू एयर जा रही है, किसी किस्म की कोई रिस्ट्रिक्शन उसे नहीं हो रही। और तो ये जो है ना कि मैं इसका इंटरेस्टिंग फिजिक्स का फिनोमेना था। आप लोगों को अगर समझ नहीं आई तो काइंडली मुझे कमेंट में बताइएगा ताकि मैं इस वीडियो experiment को खुद ट्राई करूँ आपके लिए, ठीक है। तो आज तक के लिए, अभी तक के लिए इतना ही। हमारे को इजाज़त दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस किस्म की और वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करें ताकि मुझे अंदाज़ा हो कि हाँ वाकई में आप लोग किस इस किस्म की साइंटिफिक वीडियोस देखना चाहते हैं। और अगर आप कोई साइंटिफिक वीडियो हमसे हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं कि कौन सा phenomena इसके अंदर एक्ट कर रहा है, तो ज़रूर शेयर कीजिए ताकि हम उसके ऊपर एक वीडियो बनाएं कि आगे हम आपको बता सकें कि साइंटिफिकली ये चीज़ कैसे वर्क कर रही है। हर चीज़ जो है ना वो करामत नहीं होती। अल्लाह हाफिज़।